Hello everyone, how are you? I hope कि आप सभी लोग अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई बहुत अच्छी चल रही होगी। आज पिछली बार की तरह हम इसमें कुछ सवाल करने वाले हैं, इनके उत्तर आप लोगों को देने हैं और ये उत्तर आप लोगों को वीडियो में कहीं न कहीं इनके मिल जाएंगे और आप अपने उत्तर से इनको मैच कर सकते हो। कमेंट्स के माध्यम से इनके उत्तर साथ साथ देते रहें, ठीक है। तो पहला सवाल है हमारे पास, एक वर्ग के चारों कोनों पर चार आवेश है, plus Q plus Q minus Q minus Q, चार आवेश है तो रखे हुए हैं। इनके केंद्र से विद्युत क्षेत्र ई और विद्युत विभव V है। विद्युत क्षेत्र ई दिया हुआ है, विद्युत विभव V दिया हुआ है और ए से बी पर और रखे आवेश सी तथा डी पर रखे आवेशों से परस्पर प्रतिस्थापित कर दिए जाए। मतलब ए और बी पे जो आवेश रखे हुए हैं उनको रख दिया जाए सी और डी पर, और सी और डी पर जो आवेश रखे गए हैं उनको रख दिया जाए ए और बी पर। तो क्या होगा ऐसी स्थिति में? आपको इन चार आंसर में से एक आंसर सेलेक्ट करना है, क्या होगा और बाद में बात करेंगे। अगला सवाल है हमारे पास, आर वन और आर टू त्रिज्या के दो आवेशित चालक गोले हैं और इनका विभव समान है। ऐसी बातों पर हमें ध्यान रखना चाहिए कि क्या दिया हुआ है, सवाल को ठीक से पढ़ने पर पता चलेगा। और इनका अनुपात, आवेश घनत्व का अनुपात अपने को ज्ञात करना है। आवेश घनत्व का अनुपात हमें ज्ञात करना है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, एक्स वाई निर्देशांक के मूल बिंदु 10 माइक्रोकूलम का आवेश स्थित है और मूल बिंदु पर एक्स और वाई एक्सिस जो होती है ऐसे लेते हैं, इस बिंदु पर, ये मूल बिंदु है जीरो जीरो वाला, इसके ऊपर 10 माइक्रोकूलम आवेश उपस्थित है और ये दो बिंदु दिए हुए हैं, इन बिंदुओं के मध्य विभवांतर ज्ञात करना है वोल्ट में, ठीक है। तो बिंदु कहाँ पर स्थित है, विभव का सूत्र होता है के क्यू अपॉन are, इस सूत्र का उपयोग करें और प्रयास करें, उत्तर आ जाएगा। विद्युत विभव का मात्रक क्या होगा, ये बहुत ही ज़्यादा आसान क्वेश्चन और इसका मात्रक हमें सर्च करना है, बताना है मात्रक क्या है। आगे हम कर रहे हैं दो से अधिक बिंदु आवेशों के कारण स्थिर विद्युत स्थितिज ऊर्जा। स्थितिज ऊर्जा का मान ज्ञात करना है। पिछली बार हमने किया था दो बिंदुओं के कारण स्थितिज ऊर्जा, एक बिंदु आवेश स्थिर है, दूसरे बिंदु आवेश को अनंत से कहीं से लेके आ रहे हैं उसके समीप किसी बिंदु P पर, जहाँ पर दूरी आर है, बिंदु आवेश से दूरी आर है, उसके लिए स्थितिज ऊर्जा का सूत्र हमने निकाला था K Q one Q two upon R. U is equal to ये फॉर्मूला हमने निकाला था K Q one Q two upon R. और उस स्थिति में ये Q आवेश है और किसी दूसरे आवेश, परीक्षण आवेश मान लो Q2 को लेके आ रहे हैं इधर की साइड, A बिंदु से B बिंदु की ओर, इस टाइप से ये निकाला था। तो फॉर्मूला हमारे पास आया था के क्यू अपॉन आर. इस बार हम दो से अधिक आवेशों के बारे में, उनके दो से अधिक आवेशों के निकाय की स्थितिज ऊर्जा हम ज्ञात करने वाले हैं। तो ऐसा करने के लिए हम एक आवेश को कहीं से लाके इस बिंदु पर रखते हैं जो है Q1। ये Q1 आवेश मान लो अनंत से कहीं से लाके हमने यहाँ पे रखा, तो इस आवेश को प्रतिकर्षित करने वाला कोई दूसरा आवेश नहीं है। ध्यान से देखने सोचने वाली बात है, स्थितिज ऊर्जा क्या चीज़ है। स्थितिज ऊर्जा किसी आवेश को विद्युत क्षेत्र में किसी बिंदु तक लेके आए। कभी भाई प्रॉब्लम आती है भाई नोट्स, तो नोट्स तो आपको दो तरीके से मिल सकते हैं। एक तो पीडीएफ के माध्यम से आपको मिल जाएंगे और दूसरा हम जो बोल रहे हैं तो उसमें डेफिनेशन ज़रूर बोलते हैं, तो बड़े ध्यान से उसको देख के सुन के डेफिनेशन को देखो। जैसे यहाँ पे भी है कि किसी आवेश को विद्युत क्षेत्र में अनंत से किसी बिंदु पर लेके आवें तो उसके लिए अपने को कितना कार्य करना पड़ेगा। जो भी कार्य करना पड़ेगा वो कार्य वस्तु में, आवेशों में या निकाय में स्थितिज ऊर्जा के रूप में संचित रहता है। तो यहाँ पे जो आवेश आया Q1, उसको प्रतिकर्षित करने वाला या उसका विरोध करने वाला कोई दूसरा आवेश नहीं है। दूसरा अगर आवेश नहीं है तो इसके लिए हमें कोई कार्य नहीं करना पड़ा। तो हम इस बिंदु का नाम A रख लेते हैं और यहाँ देखते हैं Q1 आवेश को बिंदु A पर A पर लाने में किया गया कार्य वो कितना होगा, W1 या WA कुछ भी बोल सकते हैं, हम A बोल देते हैं भाई A पर लेके आ रहे हैं तो, तो WA is equal to zero होगा। फिर से देखते हैं जीरो क्यों होगा। जीरो इसलिए होगा कि इस आवेश को प्रतिकर्षित करने वाला कोई दूसरा आवेश यहाँ पर उपस्थित नहीं है। जब आवेश यहाँ पर दूसरा है ही नहीं तो किससे आकर्षित या प्रतिकर्षित होगा। अब ये आवेश यहाँ पर आया है, अब अगर ये आवेश आया है तो ये आवेश किसी दूसरे आ, अपने चारों ओर अपना विद्युत क्षेत्र उत्पन्न करेगा और उस विद्युत क्षेत्र में अगर कोई दूसरा आवेश आता है तो वो दूसरे आवेश को आकर्षित या प्रतिकर्षित कर सकता है। देखते हैं कि मान लो यहाँ पे बिंदु बी पर बी पर कोई दूसरा आवेश Q2 आता है और ये बिंदु B जो है वो बिंदु A के विद्युत क्षेत्र में है, यानी कि प्रभाव क्षेत्र में है, यानी कि बिंदु B पर रखा आवेश बिंदु A पर रखे आवेश से या तो आकर्षित होगा या प्रतिकर्षित होगा। ऐसा मान के चलते हैं ये भी पॉजिटिव चार्ज है और ये भी पॉजिटिव चार्ज है, दोनों धनावेश है, तो दोनों के बीच बल कैसा लगेगा? दोनों के बीच प्रतिकर्षण बल लगेगा। और ये जो प्रतिकर्षण बल लगने वाला है, इस प्रतिकर्षण बल के कारण प्रतिकर्षण बल इधर की साइड लगेगा और इस आवेश को इधर से यहाँ लाने में किया गया जो कार्य होगा वो इसमें स्थितिज ऊर्जा के रूप में संचित रहेगा। तो देखते हैं, क्या देखते हैं कि Q2 आवेश को बिंदु B पर लाने में किया गया कार्य, B पर लेके आए तो A ने उसका विरोध किया, तो W B, W B हमारे पास हो जाएगा A के कारण, तो K Q1 Q2 upon R। अब ये जो R है, R इन दोनों के बीच की दूरी है। इस दूरी को हम R1 R2 ले लेते हैं, इस दूरी को हम R1 R2 ले लेते हैं। ये दूरी हम मान लेते हैं कि भाई R1 R2 है, R1 R2, इसको हम बोलेंगे R12। ये दूरी हमारे पास आ गई। अब ये K Q1 Q2 upon R आया कैसे? ये है स्थितिज ऊर्जा का सूत्र जो पिछली बार हमने किया था। फिर देख लेते हैं एक बार कि कार्य का सूत्र होता है इस स्थिति में, वैसे बल इंटू विस्थापन होता है, लेकिन यहाँ पे हम विभव की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे हम कार्य का सूत्र लगाएंगे आवेश Q1 के कारण विभव इंटू आवेश Q2। ठीक है, इसी लाइन को पीछे के साइड लिख देते हैं। WB is equal to Q1 के कारण विभव इंटू आवेश Q2। भाई लेके किसको आए? Q2 आवेश को। तो Q2 आवेश को लेके आए तो Q2 का मल्टीप्लाई होगा और ये इधर लिखा जाए Q1 आवेश के कारण विभव क्या होगा, K Q1 upon R, और ये Q2 आवेश ये वाला, तो हमारे पास आ गया K Q1 Q2 upon R. तो ये डब्ल्यू बी का सूत्र हो गया। डब्ल्यू बी बोले या यू बी बोले, बिंदु बी पर स्थितिज ऊर्जा बोले, एक ही बात है। जो हम कार्य करेंगे निकाय में ऊर्जा के रूप में, स्थितिज ऊर्जा के रूप में संचित रहेगा। फिर आगे हम देखते हैं कि इस बार हम आवेश लेके गए बिंदु सी पर, और बिंदु सी स्थित है यहाँ पर कहीं पर। तो इस बार इस बिंदु सी पर जो Q3 आवेश आया है, बिंदु सी पर जो Q3 आवेश आया है, उस आवेश को प्रतिकर्षित करने वाले यहाँ दो आवेश है, Q1 भी प्रतिकर्षित करेगा और Q2 भी प्रतिकर्षित। ये आवेश इसको इधर की साइड प्रतिकर्षित करेगा, ये आवेश इसको इधर की साइड प्रतिकर्षित करेगा। तो कुल मिला के दो आवेश इसको प्रतिकर्षित करने वाले हैं। दूरियों की अगर बात करें तो हमारे पास यहाँ दो दूरियां आएगी, एक ए से सी तक, एक दूरी आएगी ए से सी तक, और दूसरी दूरी आएगी हमारे पास बी से सी तक। अब इन दूरियों के नाम भी लिख लेते हैं। ये नाम हमारे पास ये होगा आर, ये पहला और तीसरा आवेश है तो वन थ्री, ये दूरी आर, ये दूसरा और तीसरा आवेश है तो टू थ्री, और यहाँ पे जो कार्य निकाला है यहाँ पे हम लिख सकते हैं वन टू। किस किस के कारण है? Q1 और Q2 के कारण, इसलिए हमने वन टू लिख दिया। अब सेम इसी तरह से Q3 आवेश को बिंदु C पर लाने में किया गया कार्य, Q3 आवेश को बिंदु C तक लाने में किया गया कार्य, तो डब्ल्यू सी लिख सकते हैं हम। डब्ल्यू सी लिखेंगे, देखते हैं बिंदु कहाँ है, बिंदु ये रहा। इस बिंदु पर आवेश, कार्य का सूत्र होता है विभव इंटू आवेश। कार्य का सूत्र क्या होता है? विभव इंटू आवेश। और विभव का सूत्र क्या?
K Q one K Q upon R. तो इसके कारण दो बिंदु आवेश है ए और बी पर Q1 और Q2, जिसके कारण विभव होगा, यानी कि Q1 और Q2 के कारण विभव होगा और आवेश का गुणा करेंगे थ्री। ठीक है, Q1 व Q2 के कारण विभव इंटू Q3, लाए किसको, Q3 को, इसलिए Q3 का गुणा करेंगे। तो अब हमारे पास WC क्या आ जाएगा, बिंदु C पर कार्य क्या आ जाएगा, V A plus V B, A के कारण और B के कारण, और इनका गुणा करेंगे किससे, Q3 से। तो मान लिखते हैं, क्या मान होगा इसका, तो K Q1 upon R, Q1 से दूरी कितनी है, वन से दूरी है इसकी आर वन थ्री, वन से दूरी है R one three, plus Q two से दूरी कितनी है, K Q two, Q two से दूरी कितनी है, Q2 से दूरी कितनी है वो देखते हैं। Q2 से दूरी है हमारे पास, ये रहा Q2, ये दूरी है R two three, R two three है तो यहाँ पे हम लिखने वाले हैं आर टू थ्री और मल्टीप्लाई किसके करेंगे, Q3। जिस आवेश को लेके आते हैं उसका गुणा करते हैं और जो आवेश पहले से ऑलरेडी पड़ा होता है उसका विभव ज्ञात करते हैं। तो W C is equal to K Q one Q three upon R one three upon R one three plus K Q two Q three upon R two three. ये हमारे पास डब्ल्यू सी का मान आ गया। इसको आप लोग W one, W two, W three ऐसे ही बोल सकते हैं। हमने यहाँ पे डब्ल्यू ए बी सी बोला है। यहाँ पे देखते हैं कुल कार्य, कुल कार्य, कुल कार्य क्या है, कुल कार्य हमारे पास W is equal to W A plus W B plus W C. जब पहला पहला आवेश लेके आए थे तो कोई दूसरा आवेश उपस्थित था ही नहीं, इसलिए उसके ऊपर कोई कार्य हुआ ही नहीं, इसलिए इसका मान कितना है, इसका मान है अपने पास जीरो। प्लस जब दूसरा आवेश लेके आए Q2, उस समय केवल एक ही आवेश उपस्थित था, इसके कारण हमारे पास आया K Q one Q two upon R one two, K Q one Q two upon R one two. One two है Q1 और Q2 के बीच की दूरी। ये केवल एक प्रदर्शित करने का तरीका है। हम यहाँ पे R1 और 2 ऐसा लिख रहे हैं, इसका मतलब ये पहले आवेश और ये दूसरे आवेश के बीच की दूरी जो है वो कितनी है, R है। केवल एक छोटा सा लिखने का तरीका है, आर टू थ्री लिखा है, इससे हमें पता चलेगा दूसरे और तीसरे आवेश के बीच की दूरी। आर वन थ्री लिखा है, इससे हमें पता चलेगा पहले और दूसरे आवेश के बीच की दूरी। अब डब्ल्यू सी की बात करें तो लिखा हुआ यहीं पे K Q one Q three, Q one Q three upon R one three और plus K Q two Q three upon R two three. तो इस तरह से हमारे पास W कुल कार्य हमारे पास क्या आ जाएगा, W is equal to K Q one Q two upon R one two. ये वाला स्टेप लिखा है, सेकंड जीरो को लिखने की ज़रूरत नहीं है। और प्लस उसके बाद हम ये लिख रहे हैं K Q two Q three upon R two three. Sequence के लिए लिख रहे हैं, आगे पीछे सीक्वेंस के लिए किया है ताकि हमारे पास एक ऐसी सीक्वेंस बने आर वन टू फिर टू थ्री फिर थ्री वन। तो देखते हैं के क्यू थ्री क्यू वन, ये दोनों राशियाँ क्यू वन और क्यू थ्री गुणा में है, ये वाली, और गुणा में है तो इनको आगे पीछे लिखा जा सकता है। चार इंटू पाँच को पाँच इंटू चार भी लिखा जा सकता है, उससे इस पर कोई फर्क नहीं पड़ता। तो नीचे लिख सकते हैं हम आर थ्री वन। तो ये हमारे पास सूत्र आ गया किसका, दो से अधिक आवेशों के निकाय का विद्युत स्थितिज ऊर्जा का सूत्र। कार्य बोले या ऊर्जा बोले एक ही बात है। तो हम अगले स्टेप में यहाँ पे W की जगह U लिखना चाहते हैं। W की जगह क्या आ जाएगा, U आ जाएगा। तो U की वैल्यू क्या हो जाएगी, K Q one Q two. अब यहाँ ध्यान देने की बात है, Q one Q to, उसके बाद आ जाएगा K Q two Q three. Last digit जो होता है वो रिपीट होता है, उसके बाद अगला अंक आ जाता है, वन के बाद टू, फिर टू के बाद थ्री, फिर आ जाएगा के क्यू थ्री और क्यू वन। फिर है इनके नीचे की दूरियां आर वन टू, ये जो है are to three, और इसमें बोलो दूरी क्या आएगी, आर थ्री वन प्लस और प्लस। अब ये स्थितिज ऊर्जा का हमारे पास सूत्र हो गया। और यहाँ पे हमने केवल तीन आवेश लिए थे। अगर यहाँ पे आवेशों की संख्या तीन नहीं हो और ज़्यादा हो तो क्या करना है, यदि इसको ख़त्म माने और हम एक कंडीशन देख रहे हैं, यदि आवेशों की संख्या तीन से अधिक हो, यानी कि n हो, तो स्थितिज ऊर्जा कैसे लिखेंगे, U is equal to, अब यहाँ पे हमें यही सीक्वेंस आगे बढ़ानी है और इनमें वन टू, फिर टू थ्री, फिर थ्री फोर, फिर फोर फाइव, ये क्रम चलता रहेगा। तो लिखते हैं K Q one Q two plus K Q two Q three plus K Q three Q four plus, ये चलता ही रहेगा अप टू एन तक। लास्ट में आएगा क्यू एन, क्यू एन के साथ आएगा क्यू वन, जैसे यहाँ पे क्यू थ्री आया और क्यू थ्री के साथ आएगा क्यू वन, तो वैसे ही क्यू एन, क्यू एन के साथ आएगा क्यू वन। दूरियों की बात करें तो आर वन टू, यहाँ पे आर टू थ्री, यहाँ पे आर थ्री फोर, ये सीक्वेंस चलती जाएगी, ये क्रम चलता जाएगा। और ये हमारे पास आ गया आवेशों के समूह के लिए स्थितिज ऊर्जा का सूत्र। तो इसके अंदर हमने देखा कि बहुत ही आसान सी चीज़ है इस टॉपिक के अंदर। अगर हमें ये सूत्र याद है छोटा सा कि आवेश का जो सूत्र होता है, कार्य का सूत्र जो होता है वो विभव इंटू आवेश होता है। ये सूत्र बड़ा लिखा हुआ है, ये विभव इंटू आवेश होता है, यानी कि शॉर्ट में लिखे हैं तो W is equal to Q into V। इस सूत्र का हमने इसमें उपयोग किया हुआ है। दूसरी बात हमने ये ध्यान रखा है कि एक आवेश उसके आसपास उपस्थित सभी आवेशों के कारण प्रभावित होता है। अगर सभी आवेशों के कारण प्रभावित होता है तो उसके कारण स्थितिज ऊर्जा के मान में भी परिवर्तन होता है, वो हमने अभी निकाल ली है। इसके बाद नेक्स्ट हम एक क्वेश्चन करते हैं, न्यूमेरिकल टाइप क्वेश्चन करते हैं विभव के लिए, देखते हैं। अगला सवाल है हमारे पास, दो सेंटीमीटर, दो रूट दो centimetre, two root two centimetre के वर्ग के प्रत्येक कोने पर दो माइक्रोकुलाम के आवेश रखे हुए हैं और वर्ग के केंद्र पर विद्युत विभव की हमें गणना करनी है। तो विद्युत विभव की गणना करने के लिए सबसे पहले सवाल के अनुसार हमें ये देखना चाहिए कि डायग्राम कैसा बन रहा है। डायग्राम हमारे दिमाग में बनना चाहिए, उसके बाद हम इसको कॉपी पर बना के देखेंगे। ये हमारे पास डायग्राम है, इसके अंदर ये कह रहा है कि हर एक कोने पे दो माइक्रोकुलाम का, दो माइक्रोकुलाम का, दो माइक्रोकुलाम का और दो माइक्रोकुलाम का, कितने आवेश हो गए? चार आवेश। ये चार आवेश यहाँ पर रखे हुए हैं। तो वर्ग के केंद्र पर विद्युत विभव की गणना करनी है। वर्ग का केंद्र हमारे पास है ये वाला सेंटर, ये है हमारे पास। वर्ग के केंद्र के ऊपर, वर्ग के केंद्र के ऊपर विद्युत विभव की गणना करनी है। वर्ग का केंद्र हमारे पास ये है और इसके ऊपर हमें विद्युत विभव की गणना करनी है। विद्युत विभव एक अदिश राशि है और अदिश राशि है तो विभव का सूत्र होगा V बराबर V one plus V two plus V three plus V four. लेकिन उसके लिए हमें ये जो दूरी है वो दी हुई है two root two, two root two, ये भी है टू रूट टू और ये भी है टू रूट टू, और चारों दूरी वर्ग है तो चारों भुजाएं बराबर होगी। और ये मान दिया हुआ हमें सेंटीमीटर में। यहाँ हमें देखना है कि ये सेंटर O है, O से ये दूरी निकालनी है। ये दूरी जो होगी वो आवेश से दूरी है सेंटर O की, तो ये दूरी हमें पता नहीं है, हमें ये पूरी दूरी दी हुई है तो हम यहाँ से एक लंब डालते हैं जो किसी बिंदु पर मिलता है, और ये कोण मान लो थीटा है, ये कोण नब्बे डिग्री है, और यहाँ पर ये दूरी पूरी अगर टू रूट टू है तो यहाँ से O से M तक मान लो ये अपने पास ले लेते हैं A B C और D, O से M तक दूरी टू रूट टू की आधी हो जाएगी। टू रूट टू की आधी हो जाएगी तो हम यहाँ पे लिखेंगे ये दूरी हमारे पास है अंडर रूट टू, और ये दूरी पूरी जितनी है वो है टू रूट टू। भाई ये दूरी अगर टू रूट टू है तो ये दूरी भी हमारे पास कितनी होगी, टू रूट टू होगी। अगर ये दूरी हमारे पास टू रूट टू होगी तो ये वाली दूरी उसकी आधी यानी कि अंडर रूट टू होगी। कुल मिला के हमें विभव का सूत्र है V is equal to K Q upon R। तो हमें R निकालना पड़ेगा। R क्या है यहाँ पे? आवेश और बिंदु के बीच की दूरी।
बिंदु के बीच की दूरी, आवेश और बिंदु के बीच की दूरी है। आवेश ये रहा हमारा और बिंदु ये रहा ओ। ओ पे हमें विद्युत विभव की गणना करनी है, तो उसके लिए पहले हम दूरी निकालते हैं। इस त्रिभुज को ध्यान में रखो, इस त्रिभुज को हम वापस बनाने वाले हैं। त्रिभुज का नाम है ओ ए एम। ओ ये हमारे पास ओ, ये ए, ये एम, यहाँ पे आया था रूट टू और ये है रूट टू और ये कोण थीटा और ये मान लो नब्बे डिग्री, एम पे हमने लिया नब्बे डिग्री। तो जैसा ये त्रिभुज बना हुआ है सेम टू सेम वैसा हमने बना लिया। अब यहाँ पे हमें कर्ण निकालना है आर। तो पाइथागोरस प्रमेय हमारे पास है, पाइथागोरस प्रमेय, ठीक है। ये हम लिख रहे हैं, थोड़ा समय लगता है, आप लोग चाहे तो जल्दी से इस सवालों को सॉल्व कर सकते हैं, जल्दी से ये कर्ण बता सकते हैं और विभव की गणना भी कर सकते हैं। तो ये हो जाएगा कर्ण स्क्वायर बराबर आधार स्क्वायर प्लस लंब स्क्वायर। कर्ण है हमारे पास निकालना है ओ ए, आधार है हमारे पास अंडर रूट टू का स्क्वायर प्लस ओ ए का स्क्वायर और ये लंब है अपने पास रूट टू का स्क्वायर। ये आ जाएगा दो प्लस दो, रूट टू का स्क्वायर जो होगा वो root two into root two होगा और ये जो वैल्यू है टू के बराबर होगी। अब ओ ए निकालना है तो इधर की साइड रूट करना पड़ेगा, इधर का स्क्वायर हटेगा, दूसरी साइड रूट आएगा और ये आ जाएगा रूट चार और ये आ जाएगा ओ ए बराबर प्लस माइनस दो। तो ये कर्ण हमारे पास कितना आया, दो सेंटीमीटर। तो ये अगर कर्ण दो सेंटीमीटर आता है तो हमारे पास ये जो दूरियां हैं ये दो सेंटीमीटर आ जाएगी। तो ये भी दो सेंटीमीटर होगी, ये भी दो सेंटीमीटर होगी और ये भी दो सेंटीमीटर होगी। और ये दो दो सेंटीमीटर जो आ गए वो स्मॉल are के मान आ गए। और स्मॉल are के जो मान आए हमारे पास, उनकी सहायता से केंद्र ओ पर, केंद्र ओ पर कुल विद्युत विभव क्या आएगा, V is equal to V one plus V two plus V three plus V four. चार तरह के, यहाँ चार कोने हैं और चारों पे चारों आवेश रखे हुए हैं। तो पहला विभव होगा इस ए के कारण, दूसरा होगा बी के, तीसरा होगा सी के, चौथा होगा डी के।
के क्यू अपॉन आर, आवेश बराबर दूरी भी बराबर, तो फिर Q one Q two Q लगाएं, plus K Q upon R plus K Q upon R plus K Q upon R, इसका मतलब फोर के क्यू अपॉन आर. ये विभव का सूत्र आ गया। कहाँ पर? केंद्र पर। तो केंद्र ओ पर है, इसलिए हम यहाँ पे ओ लिख सकते हैं। उसके बाद वी ओ निकालने के लिए यहाँ पर K is equal to Coulomb नियतांक है, नौ इंटू दस की घात नौ होता है, न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति कूलाम स्क्वायर। Q की वैल्यू हमें दो माइक्रो कूलाम दी हुई है, यानी कि दो इंटू दस की घात माइनस छः कूलाम। माइक्रो को कूलाम में चेंज करेंगे, माइक्रो हटाएंगे। और R की वैल्यू हमारे पास आई है, इस चित्र में देखें, यहाँ से यहाँ तक कर्ण निकाला हमने, दो सेंटीमीटर आया है। दो सेंटीमीटर आया है तो हम लिखेंगे दो सेंटीमीटर बराबर दो इंटू दस की घात माइनस दो मीटर। मात्रक एक ही होना चाहिए, सेंटीमीटर है तो उसको हमने मीटर में बदला है। अब ये मान इसके अंदर रखने वाले हैं, किसमें? V बराबर K इसमें रखने वाले हैं फोर के क्यू अपॉन आर में। तो चलो रख के देखते हैं। V O is equal to four K Q upon R. एक बार वापस लिख लिया, V O is equal to four, now into दस की घात, दस की घात नौ, और Q का मान दो माइक्रो कूलाम, दस की घात माइनस छः, आर का मान आया दो सेंटीमीटर, इसको हमने बदला मीटर में। मीटर में बदलने के लिए दस की घात माइनस दो से गुणा किया हमने, सौ का भाग दो या दस की घात माइनस दो से गुणा करो, एक ही बात है। वी ओ की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास दो से दो कट हो गया, नौ इंटू चार थर्टी सिक्स इंटू दस की घात नौ माइनस छः, ये दो, जो नीचे दो है माइनस के, वो नीचे से ऊपर की ओर जाएंगे तो दस की घात प्लस के दो हो जाएंगे। तो नौ में से छः गए, तीन बचते हैं, तीन में प्लस दो कर दिए, ये प्रैक्टिस छोटी सी होनी चाहिए। छत्तीस इंटू दस की घात नौ में से छः गए, तीन बचे पाँच। और विभव का मात्रक क्या होगा? वोल्ट। क्या होगा? वोल्ट। तो हमारे पास जो आंसर आया वो ये है।
छत्तीस इंटू दस की घात पाँच वोल्ट। तो अब हमारे पास जो शुरू में पूछे गए थे सवाल उनके बारे में डिस्कस करते हैं। उम्मीद है आप लोगों ने कमेंट कर दिए होंगे या सॉल्व कर दिए होंगे। अब इनको बड़े ध्यान से देखना है और अपने आंसर जो भी आए हैं आपके उनको हमारे आंसर के साथ मैच करना है और कंफर्म करना है भाई क्या चीज़ है। तो पहला सवाल है हमारे पास, एक वर्ग के चारों कोनों पर चार आवेश है, ठीक है, और रखे हुए हैं और इनको केंद्र पर विद्युत विभव V है और विद्युत क्षेत्र की तीव्रता E है। अगर A और B वाले आवेशों को C और D वाले प्रतिस्थापित करने का मतलब दोनों के स्थान आपस में परिवर्तित कर दे तो क्या होगा, तो क्या होगा ये देखते हैं। तो चित्र बनाना पड़ेगा पहले। तो हम बनाते हैं एक वर्ग, हम बना रहे हैं एक वर्ग, ठीक है। ये वर्ग हमने बनाया, वर्ग है तो इसकी चारों भुजाएं बराबर होगी। और इधर हम एक और वर्ग बनाते हैं, ये दोनों वर्ग दिखने में छोटे बड़े हो सकते हैं, इसको हटा देते हैं तो छोटे बड़े नहीं दिखेंगे, दोनों बराबर दिखेंगे। ये वर्ग है। अब इसमें हम ये मान लेते हैं कि ये ए है, ये बी है, ये सी है और ये डी है। तो इसमें भी ये ए, ये बी, ये सी और ये डी है। अब इसने क्या कहा है कि ए और बी पर रखे हुए हैं प्लस क्यू क्यू आवेश, तो हम यहाँ पे रखते हैं प्लस क्यू आवेश, प्लस क्यू आवेश, यहाँ रखते हैं माइनस क्यू आवेश, यहाँ रखते हैं माइनस क्यू आवेश। अब इसके बाद हमें करना क्या है, इसके बाद करना है ये कि इन आवेशों को जगह चेंज कर देनी, यहाँ पे कर देना माइनस क्यू, यहाँ कर देना माइनस क्यू, यहाँ कर देना है प्लस क्यू और यहाँ कर देना है प्लस क्यू। ये आवेश कोनों पर रखे हुए हैं, ये वाले चार कोने हैं और चार आवेश है। तब क्या हुआ, विद्युत क्षेत्र परिवर्तित हुआ क्या या नहीं हुआ, विद्युत विभव परिवर्तित हुआ क्या? सवाल ये पूछ रहा है बदल जाता है या नहीं बदलता है। तो उसके लिए विद्युत विभव तो अदिश राशि है, V बराबर V one plus V two plus V three plus V four. आवेश नहीं बदले तो विद्युत विभव भी कैसे बदलेगा, जगह अगर बदली है तो दूरियां भी बराबर है। तो प्रयास करते हैं। ये हमारे पास इसका एक कर्ण आ गया। फिर हम एक और विकर्ण लेते हैं और ये विकर्ण यहाँ पे रख देते हैं, तो ये सेंटर आ गया। इस सेंटर के ऊपर विद्युत विभव और विद्युत क्षेत्र की तीव्रता के बारे में जानकारी लेनी है। तो इस बिंदु पर पहले हम बात करते हैं विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कैपिटल ई की। तो तीव्रता पहली बात है, तीव्रता ई जो होती है वो सदिश राशि है, सदिश राशि है, और विभव जो है वी जो है वो अदिश राशि है। विभव कैसी राशि है? अदिश राशि है। और तीव्रता कैसी राशि है? सदिश राशि है। दूसरी बात कि तीव्रता की जो दिशा है, तीव्रता की दिशा जो है याद रखने वाली बात है, प्लस से दूर होती है। अगर प्लस है तो उससे बल रेखाएं निकलेगी, यानी कि तीव्रता बल रेखाओं की दिशा में होती है, और माइनस की ओर होती है। ये हमें ध्यान में रखना है। प्लस से दूर होती है और माइनस की ओर होती है, तो ये तीव्रता की दिशा होती है। तो देखते हैं ए के कारण तीव्रता की दिशा इधर हो जाएगी, इसको ई ए कहेंगे, तो इधर नहीं, बिंदु ओ पर तीव्रता की दिशा किसके कारण? ए के कारण। हमने क्या लिखा? प्लस से दूर होती है, तो इधर की साइड तीव्रता की दिशा हो जाएगी ई ए, किसके कारण? ए के कारण। अब बिंदु बी पर रखे प्लस क्यू आवेश के कारण तीव्रता की दिशा किधर होगी? इधर की साइड। ये तीव्रता की दिशा होगी ई बी। क्या ई ए और ई बी बराबर है? भाई ई का सूत्र होता है हमारे पास K Q upon R square. जब आवेश नहीं बदला, ये दूरी और ये दूरी नहीं बदली, दूरी सब बराबर है, सारी दूरियां बराबर है। ये दूरी अगर आर है तो ये भी आर है, ये भी आर है, ये भी आर है, सब दूरियां आर है, दूरी कोई भी कम ज़्यादा नहीं है। फिर हम सी पर रखे आवेश के बारे में बात करते हैं, तो सी पर जो आवेश रखा हुआ है वो आवेश माइनस है और माइनस की और तीव्रता होती है, यानी कि कलर चेंज करके देख लेते हैं कि सी पर ये आवेश है और डी पर ये आवेश है, तो ई सी इधर ही होगा और ई डी इधर ही होगा। इन दोनों का जो परिणामी होगा, इन चारों का जो परिणामी होगा, देखो ये माइनस वाले नीचे की ओर बनाए हैं और प्लस वाले के कारण जो तीव्रता है वो प्लस से दूर बनाई है, परिणामी तीव्रता इधर आ जाएगी, परिणामी तीव्रता इधर की ओर आ जाएगी। सॉल्व करने की जरूरत नहीं है क्योंकि हमें आंकिक मान पूछे ही नहीं है। सेम बात यहाँ पे भी अगर देखें तो ये इसका सेंटर पॉइंट वो है, इस बार प्लस आवेश इधर आ गए तो प्लस से दूर तीव्रता की दिशा ई सी इधर हो जाएगी और डी के कारण तीव्रता की दिशा ई डी इधर हो जाएगी। ध्यान से देखें, प्लस नीचे आ गए तो प्लस से दूर तीव्रता की दिशा बतानी है और माइनस ऊपर चले गए हैं तो माइनस की और तीव्रता की दिशा बतानी है। तो माइनस की ओर बताने के लिए हम ये काम करते हैं कि ई ए, ये ए पर माइनस है इसकी और तीव्रता होगी, और ये बी पर भी माइनस है इसकी और तीव्रता होगी ई बी, यानी कि चारों तीव्रताएं इधर और इधर है और चारों बराबर भी है, तो परिणामी जो इनका आएगा वो इधर की साइड आ जाएगा, ये दिशा में इसका परिणामी होगा। बदलने का क्या मतलब, हमारे पास जैसे ई का मान आ गया 50 आ गया, जो भी मात्रक है पूर्व की ओर, तो बदलने का ये मतलब होता है कि या तो ये परिमाण बदले और परिमाण नहीं बदले तो दिशा बदले, दोनों में से कोई एक चीज़ बदलती है तो भी हम कहते हैं कि मान परिवर्तित हो गया, ई के मान में परिवर्तन हो गया। ध्यान से देखें, डायरेक्शन पहले किधर थी, नीचे की ओर, अभी डायरेक्शन किधर है, ऊपर की ओर। पहले डायरेक्शन थी सीडी लाइन की ओर, नीचे की साइड, परपेंडिकुलर 90 डिग्री, इस बार डायरेक्शन है ए बी की ओर 90 डिग्री से ऊपर की ओर, तो कुल मिला के ई के मान में परिवर्तन हुआ है। ई के मान में परिवर्तन हुआ है तो ई बदल जाता है, ये सही लिखा हुआ है, ई तथा वी दोनों परिवर्तित तो दोनों बदल जाते हैं, तो इन दो में से कोई आंसर सही हो सकता है, या तो बी सही हो सकता है या ए सही हो सकता है। अब हमें पता करना है वी के बारे में। वी का फॉर्मूला होता है के क्यू अपॉन आर. वी का फॉर्मूला होता है के क्यू अपॉन आर. इसके अंदर दिशा वाली कोई बात है नहीं, तो V is equal to V one plus V two plus V three plus V four. V is equal to V one A और बी के कारण है, ए और बी के कारण है K plus Q upon R, दूरियां सबकी बराबर है, प्लस के प्लस का Q upon R plus K minus Q upon R plus K minus Q upon R. आवेश नहीं बदले हैं। अगर ध्यान से देखें तो ये इससे कट जाएगा, दोनों सेम है, निशान प्लस माइनस का अंतर है। ये प्लस का गुणा माइनस से होगा, ये इससे कट जाएगा, कुल मिला के फाइनल आंसर आ जाएगा जीरो। आवेशों की स्थिति बदलने से पहले भी जीरो, आवेशों की स्थिति बदलने के बाद भी जीरो। इसका मतलब V परिवर्तित नहीं होगा, V अपरिवर्तित रहेगा। तो इसका आंसर हो जाएगा फोर्थ। उसके बाद हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर वन आर टू त्रिज्या के आवेशित गोले हैं, ध्यान देना है, विभव समान है, ऐसा बोला है, समान विभव पर है, तब उनके पृष्ठ आवेश घनत्वों का अनुपात क्या होगा। देखते हैं, V one is equal to V two, ऐसा बोला है, के क्यू अपॉन आर बराबर के क्यू अपॉन आर. त्रिज्या आर वन और आर टू है तो वन और टू किया, आवेश अलग अलग हो सकते हैं तो वन और टू किया, के से के कट गया, Q one upon R one is equal to Q two upon R two. हमें पता है कि आवेश घनत्व का एक सूत्र होता है, आवेश घनत्व sigma is equal to Q upon A. A है सरफेस एरिया, सतह, तो यहाँ से Q का फॉर्मूला बनेगा सिग्मा A, तो Q का फॉर्मूला बन जाएगा sigma into four pi R square. R छोटा लिया, छोटा ले लेते हैं। ये हमारे पास आवेश घनत्व के बारे में थोड़ी सी जानकारी आ गई। तो अब यहाँ पे दिया हुआ है Q1, तो हम लिखेंगे Q1 की जगह sigma into four pi R square upon R square बराबर। अब यहाँ पे वन वन है तो हम यहाँ पे सिग्मा वन कर देते हैं, आर वन कर देते हैं और आर वन कर देते हैं, और नीचे आर स्क्वायर नहीं है, नीचे आर ही है। विभव के सूत्र में आर आता है। और इसी तरह से सेकंड दूसरी साइड में हम लिखेंगे सिग्मा टू, बोलो फोर पाई आर टू का स्क्वायर और आर टू, ये लिख दिया आर टू। ऐसी कंडीशन के अंदर फोर पाई से फोर पाई कैंसिल हो गया, तो ये हमारे पास आया sigma one upon sigma two बराबर ये रहा, बराबर R one upon R two.
लेकिन साथ में स्क्वायर भी है। आर वन का स्क्वायर ये वाला, एक बार वापस लिख देते हैं इसको, sigma one R one square upon R one बराबर सिग्मा टू are to का square upon R two. R one से एक आर वन कट जाएगा, सिग्मा वन आर वन बराबर sigma two R two. Sigma क्या है? सिग्मा है पृष्ठ आवेश घनत्व। तो sigma one upon sigma two किसके बराबर हो गया? R two upon R one. तो आंसर क्या हो गया अपना? देखें R two upon R one, पहला ही आंसर राइट है। तीसरा सवाल हमारे पास है कि ये निर्देशांक दिए हुए हैं। अगर निर्देशांक दिए हुए हैं और 10 माइक्रोकुलाम आवेश यहाँ पे उपस्थित है, 10 माइक्रोकुलाम आवेश इस जगह उपस्थित है, तो ऐसी स्थिति के अंदर बिंदु दिए हुए हमें ए जीरो, यानी कि एक्स अक्ष पे ए चलना है, वाई अक्ष पे जीरो चलना है। उसके बाद नेक्स्ट बिंदु दिया हुआ A by root two, X पे चलना है A by root two, A by root two, तो ए से थोड़ा कम होगा, रूट टू एक से बड़ा होता है और ये पॉइंट यहाँ कहीं आएगा। ये जो दूरी है और ये दूरी है वो ए बाई रूट टू, ये पॉइंट है A upon root two comma A upon root two, ठीक है। तो इस चीज़ को अगर हम देखें तो हमारे पास इस तरह से हो जाता है। ये हमारे पास एक पॉइंट आ गया ए कॉमा जीरो और दूसरा इससे थोड़ा सा पहले ऊपर की साइड पॉइंट आ गया A upon root two comma A upon root two. तो अगर ये दूरी हमारे पास ए हो गई ओ से 10 माइक्रोकुलाम, तो ये दूरी कितनी है ये हमें निकालनी होगी। ये दूरी कितनी है यहाँ से ये दूरी, और ये दूरी कितनी है ए अपॉन रूट टू, और ये दूरी कितनी है ए अपॉन रूट टू। तो ऐसी कंडीशन में कर्ण निकालना है पाइथागोरस प्रमेय से। तो कर्ण हो जाएगा हमारे पास, इसका नाम रख लेते हैं कुछ P M O P M में, त्रिभुज ओ पी एम में ये हमारे पास हो गया ओ पी का square is equal to O M square plus P M square. तो ओ पी का स्क्वायर इज इक्वल टू हो गया अपने पास A by under root two का whole square plus A by under root two का होल स्क्वायर। ये आ जाएगा A square upon two plus A square upon two is equal to आ जाएगा ए स्क्वायर, तो ओ पी स्क्वायर, तो O P is equal to आ जाएगा प्लस माइनस O P is equal to आ जाएगा ए। माइनस लिखने की ज़रूरत नहीं क्योंकि दूरियां माइनस में नहीं होती। तो ये जो दूरी है हमारे पास आ चुकी है ए, यहाँ से ये दूरी भी ए है, यहाँ से ये दूरी भी ए है। ऐसी स्थिति में V is equal to K Q upon A square होगा। दूरी आर स्क्वायर होता है, आर यहाँ पे ए के बराबर दिया हुआ है। तो कुल मिला के बिंदु के नाम क्या रखे हमने, नाम रखे हैं, एक तो P लिया, एक इसको Q ले लो। तो बिंदु P और Q के ऊपर जो विभव होगा वो बराबर ही होगा, क्योंकि आवेश दोनों के लिए बराबर है। अगर आवेश बराबर है 10 माइक्रोकुलाम, चित्र में देखें, इस बिंदु के लिए ये 10 माइक्रोकुलाम है, इस बिंदु के लिए भी 10 माइक्रोकुलाम है। इस बिंदु से दूरी A है, इस बिंदु से भी दूरी A है। जब दोनों ही दूरियां बराबर हुआ तो ये दोनों विभव सम विभव, सम विभव बिंदु हो गए, सम विभव बिंदु हो गए, यानी कि विभव इनका बराबर है। अगर विभव बराबर है तो विभव अंतर कितना हो गया, विभव अंतर हो गया शून्य। तो इसका आंसर हो गया हमारे पास शून्य। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास कि विद्युत विभव का मात्रक क्या होगा। विद्युत विभव का मात्रक होगा हमारे पास, जैसे ये जूल है तो जूल कार्य या ऊर्जा का मात्रक होता है। न्यूटन किसका मात्रक होता है, बल का मात्रक होता है। केल्विन किसका होता है, ताप का होता है। तो ये किसका होता है, विभव का मात्रक होता है। ये हमारे पास इसका आंसर हो जाएगा। विभव का मात्रक कौन सा है, वोल्ट है। विभव का मात्रक कौन सा है, वोल्ट है। तो इसके साथ ही हमने ये टॉपिक पूरा किया, सवाल भी हमारे हो गए। उम्मीद है कि आप लोगों के आंसर जो कमेंट्स में आए वो सही हुए होंगे और डेफिनेटली सही हुए होंगे, क्योंकि आप लोगों ने पिछले वीडियो ध्यान से देखे हैं, पढ़े हैं और समझने का प्रयास किया है। आगे हम और प्रयास करेंगे। विद्युत विभव में अभी बहुत ही कम टॉपिक बचे हैं, जल्दी ये चैप्टर पूरा होने वाला है। मिलते हैं अगली बार, जब तक के लिए थैंक यू.
सब्सक्राइब करें हमारा Apex classes edutech YouTube channel, साथ ही बेल आइकन को क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें ताकि आगे आने वाले सभी यूट्यूब वीडियोस की अपडेटेड नोटिफिकेशंस सबसे पहले आपको मिले। Apex classes edutech, subscribe now.